नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं आईटी सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी RAMCO SYSTEMS. और अगर प्राइस पैटर्न देखें तो काफ़ी शानदार देखने को मिल रहा है, लगभग 605 के आसपास आपको इसके अंदर प्राइस पैटर्न देखने को मिल रहा है। अच्छी खासी तेजी भी आज के दिन आपको बनती हुई नजर आई, लगभग साढ़े छः परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स आपको एक ही दिन के अंदर देखने को मिल चुके हैं। लगातार हाई मोमेंटम स्टॉक्स के अंदर हमें पिछले काफ़ी दिनों से देखने को मिल रहा है, जिस तरीके की चाल अभी फिलहाल में देखने को मिल रही है। अब देखिए पिछले पाँच दिनों के अंदर थोड़ा सा कंसोलिडेशन का मूड हमें देखने को मिला, लगभग छः सौ रुपये के आसपास, जहां से इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी, वापस से क्या है कि उसी लेवल के आसपास आपको वर्क करता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों न्यूज़ इतनी भयंकर आ रही है कि अब जिस तरीके से लगातार आप जानते हैं कि फंडामेंटली मजबूत होती जा रही है कंपनी, तो हो सकता है कि जहाँ से इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी लॉन्ग टर्म की अगर बात करें तो हो सकता है कि वापस से रिकवर करता हुआ नजर आए। बट दोस्तों फ्रेश रिकमेंडेशन कोई खरीदारी की ऐसी है नहीं, क्योंकि इसके अंदर जो है पहले ही भयंकर गिरावट हम लोगों को होती हुई नजर आई है, तो थोड़ा सा अवेयर रहने की ज़रूरत है। जो लोग नीचे के लेवल पे खरीदारी जो है किए हुए हैं उनके लिए वैलिड गुड सिचुएशंस कही जा सकती है। फिलहाल में एक महीने के अंदर अच्छे खासे रिटर्न्स जो आपको पहले ही देखने को मिल चुके हैं। नीचे के लेवल की बात करें तो लगभग आपको चार सौ पैंतालीस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स देखने को मिल रहा था और एकदम जो है आपको लगभग छः सौ छः रुपये के आसपास देखने को मिला। तो कहने का मतलब ये कि नीचे के लेवल से लगभग thirty four thirty four percent से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स आपको अभी फिलहाल में देखने को मिल रहे हैं। तो छः महीने के अंदर अगर देखें तो नीचे लगभग सौ रुपये की रेंज के आसपास आपको इस स्टॉक्स की बात करें तो अच्छा खासा जो है अपसाइड मूवमेंट अब तक वहाँ से देखने को मिल चुका है। लगभग चार सौ चालीस परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल चुके हैं। रिटर्न्स के मामले में देखें तो मल्टी बैगर रिटर्न्स हमें नीचे के लेवल से कमा के दे दिए हैं और छः महीने ज़्यादा पुराना समय अभी नहीं हुआ है, लगभग जून से ही स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को हलचल देखने को मिली है। तो अभी अगर एयरटेल डेट से बात करने की कोशिश करें तो ये स्टॉक्स आपको कोरोना वायरस के टाइम में लगभग एट्टी वन रुपीज़ से भी नीचे जाता हुआ दिखाई दिया था और वहाँ से लेके अगर अब तक की बात करें तो लगभग सात सौ परसेंट से भी ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिल चुके हैं। फिलहाल में क्या है कि दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरीके के इसके अंदर चाल बनती हुई नजर आई है तो ऊपर के लेवल से अच्छी खासी गिरावट हमें पिछले पाँच साल के दौरान देखने को मिली, लगभग आठ सौ रुपये के लेवल के आसपास से गिरावट देखने को मिली। अभी फिलहाल में क्या है कि प्राइस आठ सौ रुपये के आसपास जो है ये पहुंचने की कोशिश कर सकता है, जिस तरीके की डील की खबरें लगातार इसके अंदर जो है आती हुई नजर आई। दोस्तों मैक्सिमम चार्ट के हिसाब से अगर देखने की कोशिश करें तो काफ़ी भयंकर गिरावट देखने को मिली है और सन दो हज़ार दो से लेकर अगर बात करें तो दस साल लगभग दो हज़ार बारह तक आपको इसी प्राइस के आसपास काम करता हुआ नजर आया। नीचे लगभग दस बीस तीस रुपये के आसपास, ऊपर लगभग सत्तर अस्सी रुपये के आसपास रेंज। कहने का मतलब ये कि कोई अपसाइड मूवमेंट इस तरीके का देखने को नहीं मिला था, ना ही इसके अंदर कोई हम लोगों को जान देखने को मिली थी। फिलहाल में दोस्तों अच्छी खासी रिकवरी है जो है अब तक हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। तो सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि कंपनी आखिर करती क्या है। बात करें अगर बैकग्राउंड के बारे में किस तरीके की कंपनी हमें देखने को मिल रही है तो फिलहाल में काफ़ी पुरानी कंपनी है और उन्नीस सौ बानवे में स्टैब्लिश हुई थी, हेडक्वार्टर चेन्नई के अंदर है। तो क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड कराती है, तो सॉफ्टवेयर सर्विसेज से रिलेटेड है। एविएशन सेक्टर के अंदर जो है सॉफ्टवेयर सर्विसेज प्रोवाइड कराती है, ईआरपी मॉडल पर कार्यरत है।
H C M and globally payroll और लॉजिस्टिक्स जो है ये सर्विसेज जो हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो फिलहाल में क्या है कि ग्लोबली इंटरकनेक्टेड जिस तरीके से दिखाई दे रही है तो कंपनी फिलहाल में हम लोगों को ठीक ठाक दिखाई दे रही है। थोड़ा सा बिजनेस मॉडल को भी समझना जरूरी है कि किस तरीके के इसके हम लोगों को रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि कुछ ना कुछ फंडामेंटल्स में दिक्कत देखने को मिल रही है जिसकी वजह से कंपनी में ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आए। तो दोस्तों बात करते हैं इसके फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में, किस तरीके के हमें जो है इसके अंदर आंकड़े दिखाई दे रहे हैं। मार्केट कैप की बात करें तो लगभग अठारह सौ बावन करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैप देखे, देखने को मिल रहा है। तो अभी क्या है कि कोई इतना अच्छा खासा जो है हमें मार्केट कैप भी देखने को नहीं मिल रहा है। स्मॉल बिजनेस पे आधारित जो है ये कंपनी है और प्राइसिंग के देखें तो काफ़ी बड़ा जो है प्राइस देखने को मिल रहा है। अगर बात करें तो दस रुपये फेस वैल्यू का ये शेयर है। तो अब देख लेते हैं किस तरीके के चेंजेस हमें इस कंपनी के अंदर टाइम टू टाइम देखने को मिले हैं। तो अगर पीयर कंपेरिजन में जो बाकी की अदर कंपनी है उसके अंदर जो है कौन सा स्थान ये रखती है, तो लगभग छठे नंबर पर जो है RAMCO SYSTEMS हमें देखने को मिल रही है। अगर बात करें नंबर वन पे कौन सी कंपनी चल रही है तो इंटैक्ट डिज़ाइन जो है आपको नंबर वन पे काम करती हुई नजर आ रही है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं सेल्स ग्रोथ के बारे में, किस तरीके के आंकड़े देखने को मिल रहे हैं। तो लगातार जो है हम लोगों को जिस तरीके से उछाल देखने को मिला उसके बाद कोरोना वायरस के टाइम के बाद में लगभग 2019 से हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो प्रॉफिट ग्रोथ के अंदर भी अच्छा खासा मोमेंटम देखने को नहीं मिला है। स्मॉल बिजनेस पर आधारित कंपनी है, इतना अच्छा खासा मोमेंटम बिजनेस के अंदर हम लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है। बट अगर आरओई की बात करें उसके अंदर भी हम लोगों को उसी तरीके से कंडीशन बनती हुई नजर आ रही है। आरओसी की बात करें तो उसके अंदर आपको जो है हलचल जरूर देखने को मिल रही है। अप एंड डाउन साइड के मूवमेंट आपको लगातार देखने को मिल रहे हैं। फिलहाल में क्या है कि दोस्तों जिस तरीके से आप जानते हैं कि सर्विसेज को बढ़ाने के जोर जो है लगातार कंपनी के रहा है, तो हो सकता है कि आने वाले दिनों के अंदर कुछ बिजनेस के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिले। बात करें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी की तो लगभग चौवन परसेंट के आसपास, पब्लिक की हिस्सेदारी लगभग पच्चीस परसेंट के आसपास, डीआईएस लगभग फोर्टीन परसेंट के आसपास बने हुए हैं और एफआईएस की बात करें तो लगभग चार परसेंट के आसपास देखने को मिल रहे हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों किस तरीके की सेल जो है हम लोगों को इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। वैसे तो डाउन ही है। अगर सितंबर 2020 की बात करें तो लगभग बयासी करोड़ रुपए के आसपास होती हुई नजर आई, जो कि 2019 के अंदर भी इसी आंकड़े के आसपास आपको देखने को मिल रही है। तो दोस्तों फिलहाल में क्या है कि ये लगातार जिस तरीके से चेंजेस करती जा रही है, हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर कुछ इंप्रूवमेंट हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। दोस्तों बात कर लेते हैं अब इस न्यूज़ के बारे में, उस न्यूज़ के बाद में जो है किस तरीके का रिएक्शन हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं उस न्यूज़ के बारे में जिसकी वजह से अच्छा खासा प्राइस मोमेंटम आपको स्टॉक्स के अंदर अभी तक ऊपर की तरफ देखने को मिल चुका है। अगर इंट्राडे हाई की बात करें तो लगभग 620 के आसपास तक आपको स्टॉक्स देखने को मिला और अगर प्रीवियस डेज की क्लोजिंग की बात करें तो लगभग 564 के आसपास आपको स्टॉक्स जाता हुआ नजर आया।
फिलहाल में क्या है कि लगातार तेज़ी बनी हुई है, बावन वीक हाई के आसपास इस समय ये ट्रेड कर रहा है। तो एक डील हुई है कंपनी में, तो मल्टी मिलियन डॉलर डील हुई है, वो हुई है ग्लोबल फॉर्च्यून 500 मेजर कंपनी के साथ में। तो काफ़ी बड़ी डील जो है इस समय मानी जा रही है, जिस तरीके से प्राइस मोमेंटम लगातार उछाल मारता हुआ, जंपिंग करता हुआ ऊपर की तरफ जो है आपको मूव करता हुआ नजर आ रहा है। तो हो सकता है कि आपको शॉर्ट टर्म में और भी ऊपर के अपसाइड मूवमेंट देखने को मिले। बट दोस्तों सोचने वाली बात तो सिर्फ इतनी है कि जिस तरीके से प्राइस मोमेंटम तेज होता हुआ नजर आया, लगभग छः महीने में तीन गुना चार गुना पैसा इस कंपनी के द्वारा किया गया। तो अब क्या है कि कहीं ना कहीं जो है ये सारी चीज़ें हमें ऊपर के लेवल पर जाने के बाद में हमें थोड़ा सा अवेयर हो जाना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि प्रॉफिट बुकिंग भी हमें इसके अंदर आती हुई नजर आए। तो अगर सॉफ्टवेयर सर्विसेज के मामले में बात करें तो अब क्या है कि छोटी कंपनी है, लगातार इंप्रूवमेंट बिजनेस के अंदर हम लोगों को चेंज होता हुआ नजर आएगा, तो आपको और भी ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि लॉन्ग टर्म के अंदर काफ़ी गिरावट हो चुकी है, तो अभी रिकवरी तो हुई है। तो ये सोचने वाली बात है कि पहले पाँच साल का जो इसका, जिसके लेवल से इसके अंदर गिरावट देखने को मिली थी लगभग आठ सौ रुपये के आसपास से, तो सबसे पहले तो स्टॉक्स के अंदर इतनी तेज़ी आपको देखने को मिलनी चाहिए कि आठ सौ रुपये के ऊपर ये सस्टेन करता हुआ नजर आए, फिर उसके बाद में जो है और भी ऊपर आपको जो है इसके अंदर लेवल बनते हुए नजर आ सकते हैं। फिलहाल में दोस्तों अगर देखें तो मार्केट कैप बढ़ा है, लगातार इंक्रीजमेंट मार्केट कैप के अंदर भी देखने को मिल रही है। तो लगभग अभी फ़िलहाल में अट्ठारह करोड़ रुपए के आसपास जो है मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। तो थोड़ा सा जब जब इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स आएंगे तो उनके अंदर जिस तरीके की चेंजेस देखने को मिलेगी, तो बिजनेस के अंदर भी आपको जो है लगातार उसी तरीके से अगर धीरे धीरे करके मूवमेंट होता हुआ नजर आया तो आपको जो है अच्छे खासे रिजल्ट्स के अंदर भी आपको चेंज देखने को मिलेगा। तो फिलहाल में क्या है कि आपको अगर ख़रीदारी करनी भी है तो कम कम क्वांटिटी के साथ में ख़रीदारी करनी है, एकदम से कोई उतावला होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि जिस तरीके से ऊपर की तरफ लेवल बनते हुए नजर आए तो कहीं ना कहीं स्टॉक्स के अंदर गिरावट भी हम लोगों को देखने को मिल सकती है। अभी क्या है कि लगातार अगर बात करें तो अठारह कंट्रियों के साथ में ये टाइप करी हुए हैं, तो फिलहाल में क्या है कि लगातार जो है अपने बिजनेस को बूस्टअप करने में लगी हुई है। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SBIRE करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.